Hey Hello KS Family, You are watching KitKate Yes and This is BeKesh Friends, हमारा इंडिया ग्रेट है क्योंकि यहां के लोग ग्रेट है इंडिया एक कंट्री नहीं है बलकि यह 28 अलग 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 इस्टेट है जहां अलग अलग टाइप के लोग रहते हैं जो अलग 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 लैन्वेज बोलते हैं और अलग अलग कल्चर फॉल्व करते हैं लेकिन पर भी यहां के यूद दो बड़ी गलतिया करते हैं पहली गलती, वो मैस पे अच्छे होते हैं और दूसरी गलती, वो इंजिनिरिंग करते हैं बाईयो और बहनों, इस वीडियो में मैं आपको इंजिनिरिंग से जोड़े कुछ फ्रेक्ट बताऊंगा इस वीडियो को जरूर पूरा देगना और बिना इस वीडियो को देखे कोई भी जज्जमेंट पास मत करना So let's begin इंडिया में इंजिनिरिंग वन अब दा मोश्ट कॉमन करियर बन चुके है जिसे maximum लोग कर रहे हैं इंडिया हर साल 1.5 मिलियन मतलब 15 लाग इंजिनियर हर सार प्रडियूस करता है जो आइसलेंड के टोटल पप्लेशन से भी डबल है और हमारा ये रिकॉर्ड USA और चाइना मिल कर भी तोड़ नहीं पा रहे है 2014 में जे डबली में 1.4 मिलियन स्टूडेंट्स ने एक्जाम दिया था जो अपने आपने एक रिकॉर्ड है और ये फिगर GMAT और GRE एक्जाम के टोटल स्टूडेंट से भी जादा है जो पुरी दुनिया में है और एक और इंपोर्डेंट बात ये है कि Indian coaching industries जितना पैसा बनाती है एक साल में उतना पैसा तो Bollywood भी नहीं बना पाती और जो Silicon Valley जो technology hub है 33% engineer है वो Indian सी है Silicon Valley पे जो 15% startups है उसके co-founders Indian engineers सी है और अमेरिका जैसी powerful country भी हमारे देश से human resources लेती है हमारे engineers, doctor, dentists और भी कई field के expert लोग इन सबसे ये बात तो clear हो जाती है कि हमारे देश मेटालिंग की कमी नहीं है creativity की कमी नहीं है अगर भी ऐसा क्यों होता है कि अगर एक साल में 15 लाग engineer produce किये जा रहे हैं तो उसमें से सिर्फ 1 लाग को ही नौकरी मिलती है जो 15 लाग students हर साल produce किये जा रहे हैं उसमें से सिर्फ 10 पसंड को ही नौकरी मिलती है और उस 10 पसंड में भी स्रिफ 7 पसंड लोगों को उनके core field में job मिलता है core field से में मतलब है कि अगर को engineer mechanical का है तो उसे mechanical field में job मिले बसे कहने के लिए तो India 1.5 million engineer हर साल produce कर रहा है बट क्या आपको पता है उसमें से सिर्फ 3% लोगों के पास skill होती है और सुचने वाली बात यह है कि अगर आपके पास skill नहीं है तो कोई भी company आपको क्यों नौकरी देगी according to All India Concelling of Technology हमारे दिश में 60% engineer अभी भी बेरोजकार है unemployment के सिकार है अब quickly वो reason बताता हूँ जिसके विजस्ते हमारे इंजिनर सी यह हालत है लोग कहते हैं इंजिनरी कर दी मतलब लाइब जर्ण है career नहीं है, job नहीं मिलने वाला कितने सारे jokes बनते हैं लेकिन friend क्या आपको पता है इंजिनर कोई ऐसा ही नहीं बन जाता है इसके लिए कितने सारे paper बिलने पड़ते हैं वो एक इंजिनरी जानता है मैंने भी इंजिनरी की है इन चार सालों की पढ़ाई में कितने सारे exam होते हैं कितने सारे class test होते हैं कितने सारे assignment बना जाते हैं personality development के जाता है और भी बहुत सारी चीजे जिससे एक student को बहुत सारी health मिले आती है जब आप engineering करके बाहर निकलते हो तो आप एक professional level की इंसान बन जाते हो लेकिन जब आप engineering complete करते हो और real life में आते हो तो आपको पता चलता है जो भी चीजे आपने पढ़ी है चार सालों तक उसका तो कोई लेना देना ही नहीं है अभी भी इंडिया की education quality बहुत poor है जहां सिर्थ theory knowledge दी जाती है इस practical नहीं बताया जाता practical के नाम पे सिर्फ practical exam हो जाते हैं और कुछ नहीं होता और यही कारण होता है जिसकी वज़ाद से लोगों में skill की कमी आती है उन्हें लगता है कि अगर हमें 4 साल पढ़ाई कर लिए डिग्री हमें मिल गए तो कोई भी college हमें नौकरी दे देगा लेकिन आपको कोई भी job पाने के लिए आपको skill की ज़र्वत होती है जो skill आपको college नहीं सिखा पाता इंडिया एजूकसेन system में बहुँ सारी exam होते है exam ंपे exam होते है वो सारी exam theory वाले ही होते है और इंडिया में मुझे सबसे बड़ी problem लगती है Ingenius की वो यह है कि हमें जितने ingenius की जरुवत है इंडिया में उससे गहुआ ज़्यादा इंइन्जिनियर्स आप imagine करो हर साल 15,000,000 इंजिनियर बन रहे हैं जिसमें सेह में सिर्फ 10 या 20% इंजिनियर्स की ही जरुवत है और यही वो सबसे बड़ा कारण है जिसके कारण इतने सारे इंजिनियर्स अनिंप्लोईड है उन्हें नौकरी नहीं मिल रही है तो कि नौकरी है ही नहीं जिन लोगों के पास अच्छी नौलेज होती है अच्छी स्किल होती है प्रैक्टिकल नौलेज होती है उन्हें अमेरिका जैसे कंट्री ले लीती है और बागी इंजिनियर्स जिनके पास कम स्किल होती है या जिनके पास skill नहीं होती वो unemployed रहती है या कम salary पर job करती है फ्रेंड बस इतना ही कहोंगा कि अगर आपको engineering करनी है तो कर लो उसमें कोई प्रॉब्म नहीं है लेकिन अगर आप मैस पाले हो तो भी आपके पास trip engineering यह एक option नहीं है और यह बहुत सारे option है बहुत से celebrities है फेमस लोग है जिन्होंने engineering तो की है लेकिन वो आपने passion को follow कर रहे है और वो different different field में successful है तो last में बस इतनी सी refresh करूँआ कि आपको अपने passion को follow करना जाहिए ऐसा बिल्कुल भी जुरूरी नहीं है कि अगर आपके parents बोल रहे है या अगर आपके कोई relative engineering कर रहा है तो आप यह engineering ही करो engineering एक professional field है लेकिन इसमें competition इतना जादा बढ़ गया है तो अगर आपके पास skill नहीं है practical knowledge नहीं है और engineering का जुरूर नहीं है तो आप उस पर survive नहीं कर पाऊगे और फिर आपको भी 10 या 15 जाग की कोई नोगरी करनी पड़ेगी तो फेंड होप करता हूँ यह वीडियो आपको पसंद आई हो अगर पसंद आई हो तो लाइक जरूर करना याद और खुल के इससे दिल खोल के शेयर करो और अगर आप मुझे अग्री करते हो तो इससे डाउनल करके whatsapp पर भी शेयर जरूर करना तो फेंड थांक्यू प्राचिंग अब गुड़ डे मिलते हैं ऐसी इंट्रेस्टिंग विड़ो पी तब तक लिए भाद माता किज़े वंदे मात्रम दी स्मार्ट पी अवेर